Hello everyone, my name is Hasan Ali and welcome to the2px। अफसोस की बात यह है कि भाई के ग्लासेस लग गए हैं यार, आंखें कमज़ोर हो गई हैं आप लोगों को tutorial बनाते बनाते। सो, आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से हम अपना clay mockup design करेंगे, एक matt फिनिश सा mockup design करेंगे और हम देखेंगे कि किसी किस तरह से थ्री डी ऑब्जेक्ट्स को हम Adobe Dimension में ला सकते हैं और उसमें मटेरियल किस तरह से अप्लाई होगा, लाइटिंग किस तरह से होगी और हम उसको Photoshop पे ला के टोनिंग कैसे करेंगे। तो बहुत मज़े की क्लास होने वाली है, बिना किसी इंतज़ार के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम अपना थ्री डी मॉडल जो हमने free डाउनलोड किया है, बहुत सारी free वेबसाइट्स हैं, मैं आपको उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, आप वहाँ से free मॉडल्स डाउनलोड कर सकते हैं। और हमने एक मॉडल डाउनलोड किया है थ्री डी मॉडल macbook का, तो हम उसको यहाँ पर क्या कहते हैं इंपोर्ट करते हैं। कुछ तरीके हैं, या तो हम यहाँ से फाइल में जाके थ्री डी मॉडल इंपोर्ट कर लेंगे, हम यहाँ से डबल क्लिक करेंगे तो हमारा मॉडल ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। या तो एक और तरीका है, या फिर मैं क्या करूँगा, इसको मैं अंडू करता हूँ और अपनी फ़ाइल से ला के बस यहाँ पर ड्रैग करूँगा तो हमारा थ्री डी मॉडल यहाँ पर Dimension में आ जाएगा। ठीक है, हम क्या करेंगे, ऑल्ट से जो है हम इसको रोटेट रोटेट कर सकते हैं। जो हमारा राइट क्लिक है माउस का, उससे हम इसको रोटेट कर सकते हैं। ठीक है, स्क्रॉल जो है माउस का, उससे हम जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं। और अगर हम राइट क्लिक करेंगे माउस का तो हम इसको रोटेट भी कर सकते हैं। ठीक है, हमने इसको एक पोजीशन दे दी। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस पर अपना इसकी Dimension को थोड़ा सेट करते हैं और इसको थोड़ा सा और ओपन करते हैं इसके नीचे वाले एरिया को। हम क्या करेंगे, अपने macbook पे आपने राइट साइड पे देखा होगा कि सीन के साथ लेयर्स आ रही हैं। अगर आपने ये समझना है, इसको बिल्कुल बेसिक से समझना है, तो इससे पहले मेरी एक Adobe Dimension की क्लास है, उसको आप रिव्यू कर सकते हैं। बहुत डिटेल में मैंने इसमें लाइटिंग, सीन्स, लेयरिंग वगैरह के बारे में आपको बताया। राइट साइड पे हमारी सारी लेयर्स आ रही हैं, इन्वायरमेंट है, कैमरा है और macbook आ रही है। हम इस पर डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमारा क्यूब आ रहा है। ठीक है, हम सिमेट्री वाली लेयर को डिलीट कर देते हैं। जैसे ही हम इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर हमारे पास एंकर्स आ रहे हैं। अभी देखें रोटेट एक्स में आ रहा है, हम इसको रोटेट एक्स में करते हैं। ठीक है, और हम इसको वापस उस पोजीशन पे ला के सेट कर देते हैं। ठीक है, ये मैंने राइट क्लिक करके माउस का रोटेट किया इसको और इसको इस पर ला के फिक्स कर दिया। ठीक है, फिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले वापस अपने macbook वाली लेयर को सिलेक्ट करेंगे और उसको मूव अप कर लेंगे। अगर हमने इस ऑब्जेक्ट को ग्राउंड पे लाना है बिल्कुल, तो हमने क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एक आप, आप ऑप्शन देख रहे होंगे मूव टू ग्राउंड। जैसे ही मैं इसको मूव टू ग्राउंड पे क्लिक करूँगा, ये यहाँ पर स्नैप हो जाएगा, ग्राउंड पे बिल्कुल फ्लोर पे स्टिकी हो जाएगा, वहाँ पर आके स्नैप हो जाएगा। ठीक है, हम अंडू करते हैं, हम ये नहीं कर रहे।
हम इस पर matt फिनिश मटेरियल लाएंगे। राइट साइड पे आप देख रहे होंगे कि शेप्स काफ़ी सारे आ रहे हैं, मॉडल्स भी हमारे पास हैं बने बनाए, आप उन मॉडल्स को भी यूज़ कर सकते हैं। हम राइट साइड से अपना मटेरियल लेते हैं, एडोबी स्टैंडर्ड मटेरियल्स में से matt मटेरियल लेते हैं। matt मटेरियल लगाने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपली इस मटेरियल को क्लिक करके उठाना है और लैपटॉप पे लाकर ड्रैग कर देना है, तो ये इस पर अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, अप्लाई होने के बाद हम, हम इसका कलर चेंज करते हैं। हम अपने किसी भी लेयर पे जाते हैं, ठीक है, इस पर डबल क्लिक करूँगा मैं तो हमारा matt फिनिश वाली लेयर जो मटेरियल अप्लाई होगा वो हमारा मटेरियल ऑन हो जाएगा। या यहाँ पर क्लिक करके हम इसका कलर चेंज कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम अपना 2px वाला कलर ले लेते हैं, हमने इसको बंद किया। ठीक है, अब हमने क्या करना है, अगर हमने इसका एक क्विक रेंडर लेना है तो आप राइट साइड पे आप ये देख रहे होंगे कि ऑप्शन बना हुआ है, बॉक्स बना हुआ है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा ये आपको एक क्विक रेंडर दिखा देगा कि आपकी लाइटिंग किस तरह की है, शेडो किस तरह के हैं, वो सॉफ्टनेस आपको दिखा देगा। लेकिन ये एक क्विक रेंडर है, इसकी अगर आपने क्वालिटी बढ़ानी है तो आपने इस पर प्रेस करके रखना है। इसमें वन बाई फोर रेजोल्यूशन आ रहा है, अगर इसको फुल कर देंगे तो ये इसकी क्वालिटी बढ़ जाएगी। ये आपका जी पी यू और आपका जो ग्राफिक कार्ड है उसकी मदद से उसको रेंडर कर रहा होगा क्विकली। आपकी परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है आपका ग्राफिक कार्ड कितना स्ट्रॉन्ग है, आपका जी पी यू कितना स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, हम इसको थोड़ी देर के लिए बंद कर देते हैं वापस क्लिक करके। ठीक है, अब हमने क्या करना है, अपने बैकग्राउंड पे भी अपना कलर अप्लाई करना है। हम यहाँ से बैक पे जाते हैं और हम बाहर क्लिक करेंगे कहीं पे भी तो हमारे पास बैकग्राउंड कलर आ जाएगा। ठीक है, हम इस बैकग्राउंड कलर में से अपने आई पिकर से पहले अपने लैपटॉप का कलर लेते हैं और उसका थोड़ा सा डार्कर वर्जन ले लेते हैं। ठीक है, हमने बंद कर दिया। अब हम अपने कैमरे की एडजस्टमेंट करते हैं कि हमने एंगल कहाँ रखना है, किधर रखना है। सही है, जो भी हमने एंगल रखना है उसको हम डिसाइड कर लेते हैं। थोड़ा सा लैपटॉप को मैं नीचे कर लेता हूँ और जो है वो एक फिक्स कर लेता हूँ और इसमें हम कैमरा भी फिक्स कर सकते हैं। अगर हम मैं इस पर अपने टॉप साइड पे देख रहे होंगे कैमरा का ऑप्शन आ रहा है, बुक मार्क कैमरा, इस पर क्लिक करके इस पर प्लस पे क्लिक करूँगा, मैं अपना व्यू जो है वो सेव कर लूँगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ से मूव हो जाता हूँ, मुझे अपने वापस उसी व्यू पे आना है तो मैं डायरेक्ट इस पर क्लिक करूँगा, फ्रंट पे क्लिक करूँगा तो हमारा वही व्यू वापस आ जाएगा। ठीक है, अब हमने इसमें थोड़ी सी इन्वायरमेंट लाइट ट्राई करनी है। हमने क्या करना है, इन्वायरमेंट वाली लेयर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि नीचे यहाँ पर इन्वायरमेंट लाइट्स हैं। यहाँ पर आप लाइट्स को ट्राई भी कर सकते हैं, सर्कल लाइट्स लगा सकते हैं। हम एक क्विक रेंडर इसका लगाते हैं। ठीक है, क्विक रेंडर को ओके करते हैं और उस पर हम सर्कुलर लाइट लगाते हैं, सर्कल लाइट लगा के देखते हैं कि हमारी लाइट किस तरह की आ रही है। तो देखें आप, लाइट की डायरेक्शन चेंज हो गई, लाइट की स्मूथनेस, लाइट का कलर, इंटेंसिटी सब चेंज हो गई है। हम इसकी इंटेंसिटी को भी छेड़ सकते हैं। ठीक है, हम इसकी इंटेंसिटी को मूव करना चाहें, हम लाइट की इंटेंसिटी को बढ़ाना चाहें वो भी बढ़ा सकते हैं। रोटेशन को भी मूव कर सकते हैं कि लाइट की डायरेक्शन किस एंगल में होनी चाहिए। हम पूरा एक्यूरेटली इसमें सब कुछ कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपके पास एक क्विक सा व्यू आ रहा है।
अभी आपको इसमें ग्रेन्स नज़र आ रहे हैं क्योंकि इसका रेजोल्यूशन मैंने कम किया हुआ है। अगर मैं इसका थोड़ा सा रेजोल्यूशन बढ़ा देता हूँ तो हमें कुछ इस तरह का दिखेगा, ठीक है। हम दूसरी लाइट्स ट्राई करते हैं, अपनी स्टूडियो लाइट्स को ट्राई करके देखते हैं कि स्टूडियो लाइट्स किस तरह की है। हमारी डायरेक्शन लाइट को हम सेलेक्ट करके डिलीट कर देते हैं फॉर इफ नाउ, ठीक है। हमने स्टूडियो लाइट्स ट्राई करी, स्टूडियो पैनल लाइट्स हैं उसको ट्राई करके देखा। हम स्टूडियो फ्रंट की यूज़ करते हैं यहाँ पर, ठीक है। स्टूडियो फ्रंट की यूज़ करने के बाद अगर हमने लगता है कि हमारे ऑब्जेक्ट की इंटेंसिटी हमें थोड़ी बढ़ानी चाहिए, हमारे ओवरऑल ऑब्जेक्ट के ऊपर लाइट थोड़ी सी और शार्प आनी चाहिए, तो हम उसकी इंटेंसिटी को बढ़ा भी सकते हैं। हम थोड़ी सी इसकी इंटेंसिटी को बढ़ाते हैं और इसकी रोटेशन को भी अगर आपने मूव करना चाहते हैं तो आप इसकी रोटेशन को भी मूव कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा एंगल चेंज करता हूँ इसका, ठीक है, और इसकी लाइट की इंटेंसिटी को थोड़ा सा बढ़ाता हूँ, ठीक है। अगर हमने इसकी रोटेशन को भी मूव करना है तो देखें इसकी डायरेक्शन लाइट की मूव कर सकते हैं। आप ये देख रहे होंगे कि जो हमारा लैपटॉप है उसके ऊपर लाइट की रिफ्लेक्शन चेंज हो रही है, ठीक है। हम इसको थोड़ा सा सेट करते हैं रोटेशन को। ये हमारी एक कॉम्पोजिशन सेट हो गई। फॉर एग्जांपल हमने थोड़ा सा इसको जूम आउट कर लिया, ठीक है। हम कहीं पे भी बाहर क्लिक करेंगे और हमारी ग्रिड आ रही होगी, ग्रिड को भी हम ऑफ कर देते हैं, जो ये हमारी ग्रिड नज़र आ रही है इसको थोड़ी देर के लिए। हम अपने एंगल को थोड़ा सा चेंज करते हैं कैमरा व्यू को, और उस, उसको भी बुक मार्क कर लेते हैं न्यू कैमरा के नाम से, ठीक है। जब हम ये फाइनल कर लेंगे तो हम अब इसके रेंडर की तरफ जाएंगे। रेंडर पे जाने के लिए हम क्या करेंगे कि आप टॉप पर आप देख रहे होंगे कि रेंडर का ऑप्शन है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो हमारे पास राइट साइड पे काफ़ी सारी चीज़ें आ रही हैं। आपने किस एंगल पे इसको रेंडर करना है, तो हमने इसको न्यू कैमरा सेलेक्ट किया, करंट व्यू हटा दिया। ये जो करंट व्यू वो होगा जो अभी हमने लास्ट उसकी जो एंगल उसकी डायरेक्शन सेट की थी उस पर। अगर आपने करंट व्यू पे करना है, जैसे ये फॉर एग्जांपल वापस design में जाता हूँ, जो ये व्यू है इसको रेंडर करेगा। अगर इसकी रेजोल्यूशन बढ़ानी है तो आप यहाँ से इस पर डबल क्लिक करके इसकी रेजोल्यूशन भी बढ़ा सकते हैं या इसका आर्ट बोर्ड भी बढ़ा सकते हैं। खैर हम जाते हैं रेंडर पे, हम अपने करंट व्यू को सिलेक्ट करते हैं और जहाँ पर हमने इस फाइल को सेव करना है उसको डेस्टिनेशन दे सकते हैं, ठीक है, और इसको नाम दे देते हैं macbook, ठीक है। और हम इसकी क्वालिटी को हाई रखते हैं और PSD select करते हैं ताकि हमारे पास बैकग्राउंड जो है वो एडिटेबल हो, हम इसको एडिट भी कर सकते हैं इस बैकग्राउंड को, और हम इसको रेंडर पे लगा देते हैं। अच्छा, रेंडर पे लगाने के बाद, रेंडर पे लगाने के बाद आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो है राइट साइड पर बॉटम की साइड रेंडर स्टेटस भी आ रहा है, जिस पे लिखा हुआ है एस्टिमेटेड टाइम। ये इसका टाइम कैलकुलेट करेगा और हमें इसने एस्टिमेटेड टाइम दिया है दो मिनट सत्रह सेकंड का। और जैसे ही ये प्रोग्रेस बार बढ़ेगी फिर हम आपको दिखाते हैं कि ये PSD में किस तरह से दिखेगा। ये हमारा रेंडर तकरीबन एंड पर है और ये हमारा रेंडर हो चुका है, ठीक है।
हमारे पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब हम अपनी फ़ाइल में जाते हैं, यहाँ पर हमारे पास ये रेंडर हो चुका है। हम इस पर डबल क्लिक करके इसको PSD में ओपन करते हैं और ये हमारा रेंडर कुछ इस तरह से शो हो रहा है हमें, ठीक है। हम इसका बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं अगर हम अपना बैकग्राउंड चेंज करना चाहें। इसको वाइट रखना है वाइट रख लें, जो भी आप इसको कलर रखना चाहें उसको आसानी से रख सकते हैं। अब हम अगर इसका जो है वो रेंडर चेंज करना चाहते हैं, हम अपने लैपटॉप का कलर चेंज करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, इस पर एक लेयर ऐड कर देंगे सॉलिड कलर की, कोई से भी कलर करके, और इसको क्लिपिंग मास्क कर देते हैं हम। क्लिपिंग मास्क करने के बाद इस लेयर पे जाके हम इसको चूज़ कर लेंगे कलर। तो अगर हमने इसका कलर चेंज करना है कोई सा भी, हम इसका यहाँ पर कलर भी चेंज कर सकते हैं ईजीली, ठीक है। कोई सा भी कलर आप यहाँ पे चूज़ करेंगे वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब हम इसमें इसके जो आई मैक का mockup है इसके अंदर हम अपना जो है वो कोई भी आर्ट वर्क लगाने की कोशिश करते हैं। हम यहाँ पे एक बॉक्स लेते हैं, राइट क्लिक करके 2560 एंड 1600 का हम एक बॉक्स ले लेते हैं, एक रेक्टेंगल ले लेते हैं, ठीक है। इसमें हम कलर कर देते हैं ताकि हमें नज़र आता रहे कि किस तरह का है। ये कुछ इस तरह का हमें विजिबल होगा, ठीक है। हम इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेते हैं और हम इसको स्केल कर लेते हैं, ठीक है। स्केल करके हम इसको अपने लैपटॉप पे लगाएंगे। इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी डाउन करी हमने और इसके चारों कॉर्नर्स हमारे लैपटॉप के कॉर्नर्स पे से लगा देंगे, ठीक है। हमने यहाँ पे जूम करके यहाँ पे लगाया इसको, थोड़ा सा नीचे की साइड से लगाएंगे, ठीक है। ठीक इसी तरह से हमने यहाँ पे इसको ड्रैग करके यहाँ तक ले गए। बहुत थिन सी लाइन रखनी है हमने बॉर्डर्स की। कंट्रोल प्रेस करके हमने इसके कॉर्नर्स को मूव करना है ताकि हम इसको स्क्यू कर सकें और इसको मूव कर सकें। थोड़ा सा हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। हम देख लेंगे साइडें जितनी भी हैं वो ज़्यादा इक्वल हों। हमने एंटर प्रेस किया और उसकी ओपेसिटी वापस पूरी कर दी। अब हम, हम क्या करेंगे, हम इस पर डबल क्लिक करके इसके अंदर जाएंगे और अपना ए प्रेस करेंगे और उसके कॉर्नर्स को थोड़ा सा राउंडेड कर देंगे। इसको सेव करके देखते हैं वहाँ पे कैसा दिख रहा है। अगेन थोड़ा सा और इसके कॉर्नर्स बढ़ाते हैं, फिर सेव करके देखते हैं, यहाँ पे बेहतर लग रहा है। थोड़ा सा और राउंडेड कॉर्नर्स बढ़ाते हैं इसके, सेव करके देखते हैं, अब ये ओके है, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो भी अपना आर्ट वर्क प्लेस करेंगे वो वहाँ पर विजिबल हो जाएगा। हम अपना आर्ट वर्क यहाँ पे प्लेस करते हैं, कोई भी हम अपना यहाँ पे आर्ट वर्क प्लेस कर देते हैं।
ठीक है। आर्ट वर्क प्लेस करने के बाद मैं राइट क्लिक करके इसको क्लिपिंग मास्क कर दूंगा ताकि वो जो राउंडेड कॉर्नर्स हैं वो उसमें आ जाएं। और इसको सेव करके मैं जैसे ही उस स्क्रीन पे जाऊंगा तो यहाँ पर ये अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो कितना इजीली हमने इस mockup को चेंज कर लिया। अगर हमने इसका बैकग्राउंड चेंज करना है तो हम इसका बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। तो हम कितना इजीली हमने इसको mockup को क्रिएट कर लिया Dimension के थ्रू। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी upcoming videos का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।